इसे कहते हैं बहुत ही यमी सा, बहुत ही टेस्टी खिचड़ी पुलाव, जो कि खाने में बहुत ही यमी है। तो इस खिचड़ी पुलाव की रेसिपी को पूरा देखना है तो वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में बताएँ आपको ये खिचड़ी पुलाव कैसा लगा।
Khichdi pulao बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिए हैं basmati rice और basmati rice जो है मैंने डेढ़ कटोरी लिए हैं, एक बड़ी कटोरी और एक छोटी कटोरी। और ये देखिए बासमती लंबा राइस है, लंबा चावल है और इसको हम पुलाव के लिए बना रहे हैं, इसलिए ये वाला चावल लिया, नहीं तो आप टुकड़ा भी ले सकते हैं। और इधर मैंने लिया है मूंग छिलका की दाल, जो कि एक बड़ी वाली कटोरी है और इसको इसमें डालकर मिक्स कर दूँगी और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये जो पुलाव बनता है ना सिंपल तरीके से बहुत ही टेस्टी बनता है, तो इसकी खिचड़ी भी टेस्टी लगती है और इसका पुलाव भी टेस्टी लगता है। तो चलिए अब हम इसको पाँच से छः बार अच्छे से धो लेते हैं ताकि जो इसका गंदा पानी है वो निकल जाए और इसको हम कम से कम पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा भिगो कर रख देंगे। अब मैंने कुकर ले लिया है, कुकर में डाला है घी। ये खिचड़ी हम घी में बनाएंगे। इसमें आधा चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता और दो से तीन लौंग डाल दिए हैं और इसको अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने इसमें दो चम्मच कद्दूकस करा हुआ अदरक डाला है। आप चाहें तो इसको बारीक बारीक काट सकते हैं, इस समय में प्याज भी डाल सकते हैं। और एक मैंने हरी मिर्ची को बारीक काट के डाला है। प्याज लहसुन अगर आप डालना चाहते हैं तो आप इसी समय में डाल सकते हैं। तो अभी हम इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक कि यह थोड़ा सा ब्राउन ना हो जाए। तो अब थोड़ा सा ब्राउन हो गया तो इसमें डालूंगी मसाले, जिसमें डालूंगी नमक। नमक डालना है अपने स्वाद के अनुसार। आधा चम्मच मैं डालूंगी लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा एक चम्मच भरकर मैं डालूंगी सूखा पीसा धनिया और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। जैसे ये अच्छे से थोड़ा मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे कटे हुए टमाटर। तो ये मैंने एक टमाटर लिया है, आप चाहे थोड़ा ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं, नहीं खाते तो अवॉइड भी कर सकते हैं। तो अभी मैंने एक टमाटर कटा हुआ इसमें डाल दिया है और इसको हल्का सा भूनते ही मैं इसमें डाल दूँगी एक छोटी गाजर मैंने ली थी वो डाली है। सब्जियाँ इसमें आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं, जो भी आपको सब्ज़ी पसंद हो। गाजर के साथ मैंने एक बड़ा आलू को बारीक बारीक काटा है और एक आलू भी डाल दिया है और इसको अच्छे से मैं मिक्स करूंगी। इसको तब तक मिक्स कर लेंगे, तब तक भून लेंगे जब तक तेल अलग ना हो जाए।
तो इधर मैं स्टार फ्लावर डालना भूल गई थी पहले तो मैंने अभी डाल दिया है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इसमें डालूँगी ढेर सारी कसूरी मेथी। इसके साथ बहुत ही बढ़िया इस खिचड़ी पुलाव में टेस्ट आए पुलाव में टेस्ट आएगा, जो कि बहुत ही यमी लगेगा। तो भरकर डालिएगा इस कसूरी मेथी को, और अगर आप लोग नहीं खाना चाहते तो अवॉइड कर सकते हैं। इस समय में आप धनिया भी डाल सकते हैं। तो अच्छे से तेल छूट गया है और अच्छे से भुन गई है। तो अब इस समय में मैं डाल दूँगी भीगे हुए दाल और चावल। तो जितने भी दाल चावल मैंने भिगोए थे, मैं सारे के सारे डाल रही हूँ, क्योंकि मैंने सबके लिए बनाया है ये। तो जब फूल जाते हैं तो ये डबल हो जाते हैं, इसीलिए इसको आधा घंटा भिगोना अच्छा रहता है, जिससे कि दाल और चावल अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद इसमें जितने ये दाल चावल थे उतना ही मैं इसमें डबल कर कर पानी डाल दूँगी। तो जिस बाउल में चावल थे, दाल थी भिगोए हुए, उसी में मैंने पानी उबालकर पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद मैं इसको जो कुकर का ढक्कन है वो लगाकर इसको कम से कम एक पूरी दो, एक पूरी सीटी और एक आधी सीटी में ही इसको बंद कर दूँगी।
एक पूरी सीटी आने के बाद अच्छे से स्टीम निकाल लीजिए पाँच मिनट रखने के बाद। तो अब हम ढक्कन को खोलते हैं और ये देखिए हमारा खिचड़ी पुलाव कितना बढ़िया सा बनकर रेडी हो गया है। तो इसको आप दही के साथ खाएँ या ऊपर और अच्छे से घी डालकर खाएँ, बहुत ही यमी लगता है ये जो खिचड़ी पुलाव है। और देखिए कैसे खिला खिला बना है। तो बहुत ही बढ़िया खिचड़ी पुलाव बनाने के लिए आप रेसिपी को पूरा देखकर और शेयर भी करिए।